नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyGlows पे। देखिए, हमारी धरती पर एक ऐसा पर्वत भी है जो सतरंगी कलर का दिखता है। इस तरह का ये जो आप इमेज देख रहे हैं, इस तरह का दिखाई देता है, तो इसे Rainbow mountain के नाम से जाना जाता है। समझेंगे इस वीडियो में कि ऐसा क्यों होता है और ये Rainbow mountain की क्या खासियत है, कहाँ पे ये स्थित है, बहुत कुछ यहाँ पे जानने को मिलेगा आपको। इसे प्रेजेंट करता हूँ मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा कि StudyGlows के मोबाइल एप्लीकेशन पर UPSC पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट Courses अवेलेबल हैं। आप यहाँ पे 10% का डिस्काउंट पा सकते हैं इस रेफरल कोड को यूज़ करके। काफ़ी इंपॉर्टेंट Courses जो है वो आपको देखने को मिलेंगे और नोटिफिकेशन जो है वो भी आ चुका है। तो StudyGlows का मोबाइल एप्लीकेशन आप ज़रूर डाउनलोड कीजिए और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कीजिए। एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो पूछना चाहूँगा मैं आपसे। कमेंट में इसका सही उत्तर आपको ज़रूर लिखना है। साउथ अमेरिका की जो हाईएस्ट माउंटेन पीक है उसका क्या नाम है? सबसे ऊंची जो पर्वत चोटी है, ऑप्शन आपके सामने है, केरोबोनेट, एकांकागुआ, डेल साल्डो या फिर मोंटेपिसिस। सही उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, इसका राइट आंसर आपको वीडियो में ज़रूर मिलेगा। देखिए, ये चर्चा में रिसेंटली आया है, कुछ दिनों पहले एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था द हिंदू का, और उसके अलावा भी ये काफ़ी इमेजेस जो है इसकी सोशल मीडिया पे वायरल हो रही थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, what gives spectacular rainbow mountain its colours. तो ये कलर्स जो है Rainbow mountain पे क्यों हमें दिखाई देते हैं, एक, एक मिस्ट्री जो है ये कहीं ना कहीं मानी जाती है, लेकिन कुछ ज्योग्राफिकल रीजंस भी हो सकते हैं, उनकी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। लेकिन लोकेशन की बात करते हैं। देखिए, लोकेशन है कहाँ पे एग्जैक्टली, ये है हमारी शान, हमारा भारत, और यहाँ से आपको इधर की तरफ देखने को मिलेगा पेरू। साउथ अमेरिका यहाँ पे स्थित है और यहाँ पे इस साउथ अमेरिका में यहाँ पे स्थित है पेरू। पेरू जो देश है वो, इस पेरू में ये जहाँ से एंडीज पर्वत श्रृंखला निकलती है साउथ अमेरिका में, वहीं पर जो कुस्को रीजन है वहाँ पर ये जो Rainbow mountain है वो स्थित है। यहाँ पे आप एंडीज पर्वतमाला का जो एक मैप है वो भी देख सकते हैं। ये एंडीज की पूरी श्रेणी है जो पेरू जो यहाँ पे स्थित है, और इसी में ये जो पेरू है इसमें ये Rainbow mountain हमें दिखाई देता है। एग्जैक्ट मैप भी आप देख सकते हैं। पेरू के अंदर ये जो कुस्को रीजन की श्रेणी है, कुस्को रीजन की श्रेणी में ये मोंटे डे कलर्स जो है, जिसे विनिकोनिका के नाम से जाना जाता है, माउंट विनिकोनिका, वो जो है यहाँ पे स्थित है। तो पेरू के अंदर कुस्को रीजन में ये स्थित है। देखिए, कुस्को रीजन में बहुत सी छोटी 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 पर्वत श्रेणियाँ भी हैं। तो कुस्को रीजन की ऊंचाई तो खैर 3350 मीटर है, लेकिन जो Rainbow mountain है वो इसकी हाईएस्ट पीक पर स्थित है, जिसकी ऊंचाई लगभग 5000 मीटर से भी ज़्यादा है। तो इसे मोंटे डे कलर्स के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो मोंटे डे कलर्स, इसे मोंटे डे सिएट कलर्स के नाम से जाना जाता है, जो समुद्र तल से लगभग 5200 मीटर जो है ऊंची स्थित है, पेरू में ये लोकेटेड है। इसे लोग जो है माउंटेन, जो Rainbow mountain है उसके नाम से भी जानते हैं, जो मही, जो पूरे साल में लगभग 8 महीने जो है वो इस तरह की हमें दिखाई देती है। मतलब इस तरह के जो कलर्स हैं इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वो हमें दिखाई देते हैं। इस ये इसकी जो ऊंचाई टोटल कुस्को रीजन में लगभग 17,000 फीट है। एंडीज जो रेंज है, एंडीज जो पर्वत श्रृंखला है उसका ये एक पार्ट है।
ऐसा माना जाता है कि बहुत सालों पहले इसका एक पर्टिकुलर कलर होता था, जैसे आम पर्वत श्रेणियों का होता है, आम पर्वत जो रेंज होती है उनका होता है। लेकिन जो इरोशन है उसके बाद में जो स्टोन सोइल इनके अंदर बहुत से चेंजेस होने लगे क्लाइमेट चेंज की वजह से, और ये नए नए डिफरेंट डिफरेंट जो कलर्स हैं वो आने लगे। तो इस वजह से कहा जाता है कि ये सब चीज़ें होती हैं। और ये जो ऑरा है, ये जो ये जो पूरा एक कलर्स का सिस्टम है, इसमें प्रोस्पेक्टस जो है वो रेड, येलो, ग्रीन, वॉयलेट, इन सब चीज़ों का हमें दिखाई देता है। इस तरह के जो कलर्स हैं वो हमें दिखाई देते हैं। एक काफ़ी पजल सिचुएशन है ये। लेकिन जो साइंटिस्ट हैं उनका बेसिकली इस पर्वत को लेकर ये मानना है कि देखिए ये पर्वत जो है ये कहीं ना कहीं मिनरल्स की वजह से हमें ऐसा दिखाई देता है। साइंटिस्ट का इस तरह का जो दावा वो पेश किया जाता है, क्योंकि इसमें आयरन सल्फाइड, आयरन ऑक्साइड, ये येलो आयरन, ये सब चीज़ें पाई जाती हैं और ऑक्सीडेशन होता है। उस वजह से ये जो ब्लू क्लोराइट है, ग्रीनिश कलर है, वो माउंटेन जो है हमें दिखाई देता है। इस पर्वत श्रेणी में बहुत से खनिज पाए जाते हैं, बहुत से मिनरल्स पाए जाते हैं। बर्फ़ का पिघलना और इसके पानी में घुले हुए खनिज जो हैं वो इस पर्वत को जो है वो रंग प्रदान करते हैं। एक केमिकल रिएक्शन होती है जिस वजह से ये सब हमें पता चलता है। और भी कई रीज़न दिए जाते हैं कि तेज़ हवाएं, बारिश का लगातार आना या फिर हल्की स्नोफॉल होना, इस वजह से पर्वतों का अपक्षय हुआ है। ये जो खनिज परतें हैं, जो मिनरल्स की जो सरफेसेज हैं, इनका अपक्षय हुआ, एरोजन हुआ है। तापमान के कारण जो चेंजिंग होती रहती है टेम्परेचर के अंदर, उस वजह से ये जो घटना है वो हमें दिखाई देती है, जिस वजह से आयरन ऑक्साइड की जो परतें हैं धीरे धीरे लाल हो जाती हैं और एक सुंदर छाया हमें दिखाई देती है। जबकि ये लिमोनाइट जो है, इससे बनी हुई जो परतें हैं, ये जो इससे बनी हुई जो सरफेस है वो भूरे रंग की हो जाती है। क्लोराइड की जो परतें हैं वो हरे रंग में बदल जाती है। लोहे की जो सल्फाइड की जो परतें हैं वो लगभग पीले रंग की जो चमकदार पट्टी है वो हमें दिखाई देती है। इस तरह से इसमें कहा जाता है। बेसिकली इस पूरी माउंटेन रेंज में एक आप चीज़ आपको ज़रूर ध्यान रखनी है, इसमें बहुत से मिनरल्स पाए जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें फ्लोराइड, यहाँ पे ग्रेनाइट, मार्बल और उसके साथ साथ ब्रीका, बेसाल्ट, इस तरह के बहुत से जो मिनरल्स हैं वो पाए जाते हैं। अब हल्की स्नोफॉल होती है, हल्की स्नोफॉल होती है तो उसका टेम्परेचर जब बढ़ता है आठ महीने बाद में, तो ये स्नोफॉल पिघलती है, पिघलती है तो ये जो लेक बनी हुई है आसपास में उसमें जाके गिरती है, इसका पानी जो वो गिरता है। लेकिन एक ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया हमें यहाँ देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पे मिनरल्स की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, तो एक ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होती है और उस वजह से ये जो कलर्स हैं वो हमें दिखाई देते हैं। अब इसमें साइंटिस्ट का ये जो दावा है वो ऐसा कहा जाता है मतलब कि ये जो ऑक्सीडेशन है मिनरल्स का, मतलब मिनरल्स का ऑक्सीडेशन जब होता है वाटर के साथ मिलके, तो आयरन जो है फेरस के साथ मिलके रस्ट कलर देता है। ये रस्ट कलर जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये जो कलर है ये रस्ट कलर, ये जो रेड टाइप का जो कलर है इस टाइप का, ये जो है आयरन और फेरस के ऑक्सीडेशन की वजह से होता है। येलो कलर जो यदि आपको यहाँ पे ये दिख रहा है, जो येलो कलर जो है ये सल्फाइड के जो मिनरल्स हैं इनके ऑक्सीडेशन की ऑक्सीडेशन की वजह से होता है। तो ये जो ग्रीनिश कलर आपको दिख रहा है, ये ग्रीनिश कलर जो है क्रोमियम, मैग्नीज, सिलिकेट और साथ ही क्लोराइड की जो परतें हैं, इनका ऑक्सीडेशन होने की वजह से होता है। इस वजह से ये ग्रीनिश कलर हमें दिखाई देता है। ये सब चीज़ें बताई जाती हैं। ब्राउन कलर आपको दिख रहा है, ये ब्राउन कलर, ये ब्राउन कलर जो है ये ये लिमोनाइट की जो सरफेस हैं, जो परतें हैं, इनके ऑक्सीजन की वजह से होता है। बेसिकली आप एक चीज़ ये समझ सकते हैं कि दरअसल इस पर्वत पे हल्की स्नोफॉल होती है। हल्की स्नोफॉल होने की वजह से तापमान जब बढ़ता है तो पानी पिघलने लगता है। पानी पिघलता है तो चूंकि इसके अंदर मिनरल्स की संख्या काफ़ी ज़्यादा है तो ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होती है, केमिकल रिएक्शन होती है। तो जो पानी टकराता है उन मिनरल्स से तो फिर ये अपना जो रंग जो है वो चेंज करता है और 12 महीने में 8 महीने तक ऐसा ही कलर हमें दिखाई देता है। बाद में फिर से इसमें एक चेंज हो जाता है और ये पूरा जो पर्वत है ये भूरे रंग का होने लग जाता है। इस तरह से ये होने लग जाता है और धीरे धीरे ये जो अपना कलर है वो चेंज करता रहता है। तो ये बेसिकली जो इम्पोर्टेंट ज्योग्राफिकली रीजन है इस माउंट Rainbow का, वो आप मान सकते हैं, माउंट विनिकोनिका का आप मान सकते हैं, जो कहाँ पे स्थित है? पेरू में। और पेरू कहाँ है? साउथ अमेरिका में। ये है माउंट विनिकोनिका। जो क्वेश्चन था वो ये था कि साउथ अमेरिका की हाईएस्ट जो माउंटेन पीक है वो कौन सी है? अर्जेंटीना में स्थित है एकांकागुआ, जो लगभग 6000 मीटर से भी ऊंची है, जो पूरी साउथ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। और ये भी एंडीज जो पर्वत श्रृंखला है उसी का ही एक पार्ट है। स्थित कहाँ पे है? ये अर्जेंटीना में स्थित है। ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। तो यहाँ पे एकांकागुआ जो है वो सही उत्तर होगा। तो खैर ये था इस वीडियो में। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।